हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Computer Operator की जॉब जो निकाली है, परमानेंट वैकेंसी निकाली है हाई कोर्ट ऑफ गुजरात ने, उसका नोटिफिकेशन। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। बहुत सारी जॉब यहाँ पर आपको दिखाई दे रही हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ ऑफिशियली, एक बार अप्लाई करने से पहले चेक जरूर कर लेना। तो देख रहे हैं आप गुजरात स्टेनो, गुजराती स्टेनोग्राफर, प्रोसेस सर्वर और बहुत सारी जॉब हैं यहाँ पर जितनी भी हैं, लेकिन हम कवर करेंगे अपने बच्चों के लिए जो हमारे चैनल पे जुड़े हुए हैं Computer Operator IT से रिलेटेड। तो इसकी लास्ट डेट आप देख पा रहे हैं 15/6/2024 है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक आपको नीचे मिल रही है जो आपको इस तरीके से खुलेगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप कि कितनी आपकी पोस्ट है वगैरह सब दिया गया है यहाँ कैटेगरी वाइज। ये परमानेंट वैकेंसी है, आपको 15 तारीख आखिरी डेट है। तो इसमें हम देख पा रहे हैं टोटल 148 वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। क्लासिफिकेशन दिया गया है general, S T, S C, O B C का। तो आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से देख लीजिए कि आप किस कैटेगरी में आते हैं और कितनी पोस्ट हैं आपकी कैटेगरी में। और ये उन बच्चों के लिए है जिन्होंने BCA किया है, Bsc IT किया है और बहुत ही अच्छी जॉब है। देख पा रहे हैं आप इसका जो पे मैट्रिक्स है उन्नीस हज़ार प्लस से लेके तिरसठ हज़ार प्लस तक जा रहा है। तो ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और तैयारी कीजिएगा। इसमें एक टेस्ट होगा जिसमें आपका शुरू में जनरल नॉलेज, जी के वगैरह ये सब रहेगा, रीजनिंग वगैरह, और फिर आपका सब्जेक्टिव टेस्ट रहेगा, उसको भी हम बताएंगे कि उसका सिलेबस क्या दिया गया है यहाँ पर। तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मतलब कि क्या-क्या डिग्री चाहिए। तो bachelor degree in computer application मतलब BCA चाहिए या Bsc IT चाहिए या Bsc CS चाहिए, है ना, आपको जहाँ रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से बाय गुजरात गवर्नमेंट। तो गुजराती लोगों के लिए है ये बेसिकली। और यहाँ पे साथ में दिया गया है बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। तो अगर आपको गुजराती आती है और आपने दूसरी सेंट्रल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से डिग्री लेके रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, है ना। इसके अलावा 3 ईयर डिप्लोमा कोर्स किया है in Computer Science, information technology, वो बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं, है ना। और डोएक ओ लेवल किया है वो बच्चे भी कर सकते हैं, और बैचलर डिग्री है और साथ में डिप्लोमा है वो भी कर सकते हैं। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लीजिए, यहाँ पर हम आपको नोटिफिकेशन कवर कर रहे हैं और साथ में आपको नोटिफिकेशन की लिंक भी नीचे दे रहे हैं, ऑफिशियल जो वेबसाइट है, तो उसको एक बार खोल के अच्छे से आपको पढ़ना है अप्लाई करने से पहले, राइट। तो यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन होगा वो दो टेस्ट होंगे आपके हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के। एक तो पहला जो टेस्ट होगा उसमें आपका computer knowledge, general knowledge, reasoning वगैरह और ये कॉमन जो हम पढ़ते हैं वो सब चीज़ें आएंगी। और दूसरा जो टेस्ट होगा आपका कंप्यूटर एडेड टेस्ट होगा, है ना। तो यहाँ पर सिलेबस दिया गया है दोनों ही पेपर का, दोनों ही टेस्ट जो होने वाले हैं, तो इसको देखना है आपको। और आपको दिख ही रहा है कि जो हमारा कंप्यूटर एडेड टेस्ट होगा उसमें विंडोज़ पूछेंगे, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पूछेंगे, बेसिक नॉलेज पूछेंगे कंप्यूटर का। तो Computer Operator की जॉब है तो बेसिक तो आपको क्लियर होना ही चाहिए और जो भी आपका सिलेबस दिया है वो सब आपको पढ़ के जाना है। तो बहुत ही अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी है, परमानेंट पोस्ट है, साठ हज़ार तक आपकी सैलरी जाएगी और क्या चाहिए। तो अप्लाई कीजिएगा और इस तरीके के और वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा ताकि मैं इस तरीके के और वीडियो आपके लिए लेकर आ सकूं। तो अभी के लिए इतना ही। Thanks for watching Zeenat Hasan Academy.